आज हम आपको बताएंगे 3 गांठ वाली मोहरी कैसे बनती है उसके बारे में। उसके लिए हमने रस्सी ली है ये 8 एम एम की, यानी 16 तार। इसकी लंबाई है 24 फुट। ये रस्सी ली है और इसकी 3 गांठ वाली मोहरी कैसे बनेगी इसके बारे में बताते हैं। पहले हम इसके दोनों सिरे मिला के ये गांठ लगाते हैं। उसके बाद हमने एक हाथ यानी करीब 1.5 फुट ये लेनी होती है लंबाई इसकी। यहाँ से इस तरह पकड़ेंगे इसको, इसमें से एक बार वाली साइड की रस्सी, ये पहले तो हम लेते थे बगैर गांठ वाली के अंदर इसका साइज करीब 6 इंच, और इसका थोड़ा और बढ़ा देंगे करीब 8-9 इंच, ताकि ये गांठ में भी जाएगी इस तरह से। ये यानी 1.5 फुट। उसके बाद एक साइड वाली ये बाहर निकालनी है, इस तरह से हो जाएगी। अब ये गांठ लगेगी यहाँ वाली, इनके और इनके बीच से ये निकलेगी जो हमारे अंगूठे के ऊपर से आती है, ये ऐसे। और अब हम निकालेंगे इनके उनके बीच को इसे। उसके बाद हम इसको यहाँ से निकाल देंगे। इसको हम इस तरह भी कर सकते हैं, ये वाली पहले डाल सकते हैं, ऐसे आ जाएगी तो इसको ऊपर से निकाल देंगे ताकि ये छोटी है जल्दी निकल जाएगी। कौन सी साइड की भी निकाल सकते हो आप। ये हम अंगूठा निकाल लेंगे यहाँ से और इसको इस तरह से डालेंगे ऐसे। ये हमारी गांठ लग के तैयार होगी। और अब हमने लेनी है, इसको इस तरह उथलेंगे। अगले गांठ के लिए पहले ये लगी, दूसरे वाली यहाँ लगेगी। इसके लिए करीब 10-11 इंच का बीचा लगे। फिर बाहर की साइड वाली ऐसे निकालेंगे। इसकी लंबाई भी इस वाली इतनी हो जाएगी ये।
ये लगी थी उसी तरह ये गांठ लगेगी। ये हम लेंगे इन दोनों के बीच से ऐसे, और इसको लेंगे इसके ऊपर से, और ये अंगूठा निकाल के इसको यहाँ से निकाल देंगे ऐसे। ये दूसरे वाली गांठ तैयार होगी। अब जो तीसरे वाली गांठ आती है वो यहाँ आएगी। इसको नीचे रखेंगे, इसको इसके ऊपर से, यानी ये नीचे से आएगी, ये ऊपर से, इस तरह। अब हमने ये वाली रस्सी जो बची है इसको यहाँ नीचे से निकालेंगे, यहाँ से इस तरह। ये निकाल के इस रस्सी को हम इस होल के अंदर से निकालेंगे। इस तरह से। ये हमारी तीसरे वाली गांठ लगी और ये मोहरी बनके तैयार होगी। ये हमारी मोहरी अब कंप्लीट तैयार हो गई, जिसको हम बोलते हैं तीन गांठ वाली। ये तीनों गांठ ऐसे हो जाएगी। बहुत जल्दी बनती है और आसान तरीका है।